अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। इस लेसन में आपको रिडल्स के बारे में बताया जाएगा। रिडल के लफ्जी मायनी होते हैं मुअम्मा, यानी छानबीन करना, यानी दिए गए सवाल पर गौर करके सही जवाब का पता लगाना। जैसे बच्चों, एक रिडल है, I am orange, I wear a green hat and I sound like a parrot, what am I? यानी वो क्या है जो ऑरेंज होता है, जिसके सर पर हरे रंग की टोपी होती है और इसकी आवाज तोते की तरह निकलती है। तो बच्चों, अगर आप गौर करेंगे तो ये एक खाने की चीज है जिसे इस तस्वीर से आप पहचान लेंगे। देखा बच्चों आपने? यस, ये होती है गाजर, जिसे इंग्लिश में हम कहते हैं कैरोट। इसी तरह बच्चों, एक और रिडल है, What begins with an E and only contains one letter? यानी वो क्या है जिसकी स्पेलिंग ई से शुरू होती है और इसमें सिर्फ एक लेटर आता है। तो बच्चों, ये होता है इनवलप, जिसे हम इंग्लिश में अल्फाबेट ई से लिखते हैं और इसमें लेटर यानी खत को रखा जाता है। इस तरह बच्चों, रिडल्स में दिए गए सवालों पर गौर करके आपको सही जवाब का पता लगाना होता है और जब आप सही आंसर ढूंढते हैं तो आपको बहुत मजा भी आता है। तो इस लेसन में भी आपको मुख्तलिफ रिडल्स दिए जाएंगे जिसके जवाबात आपको ढूंढना है और लुत्फ़अंदोज़ होना है। It's like a enjoyful work.